असलाम अलेकुम दोस्तों कैसे हो आप सब आज मैं बना रही हूं सेवयाओं का मिठा जिसके लिए सेवया ली हूं में एक चुट्टा है ये घी है सेवयाओं को तलने के लिए ये ड्राइफूर्ट है आपको जतने लेना है आपको य When Leech 70 आप से ले सकते जो भी लेना है ये शक्कर है आपको जितना मीठा चाहिए आप शकर व्यिससा डे सकते रभन गे दॉलाम प्रश्च जान रहाज को फुट कलर है नियुक में थोड़ा फेदक शोड़ करते हैं ये pit necessary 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 मोटा हैता ना सरा तलने के लिए नहीं आता थोड़ा ऐसा, तोड़ लेंगे बीच में से, बगोने में घी दाली हो घी थोड़ा सा गळम हो जाता ना जब हम सेवयों को तल देंगे, चलिए घी घरम हो गया, अभि हम इसमें आधी सेवी दाल के तलाजेंगे, आधी फिर बाद तक हमें फ्राइ करना है ओवर फ्राइ ने कर देना यह देखिए सेवियां तलियों में इसमें थोड़ा घी बचा यह हम ड्राइफूट डालेंगे तक हमें ज्यादा ब्राऊन करना बस थोड़ा सा इसे तल लिंगे निकाल दिंगे शाथी यह देखिए आदे मगजया मैं इसमें निकालती हूँ थोड़े से इसमें अंदर ही रखती हूँ बगोने में इसमें हम क्या करें फ्लेम को लोग करके भी थोड़ा है राएने दिने, सेम वियास के अंदर दाल दिने, अब हम इसमें पानी दालेंगे, इस गुलाव बालीमे और एक आदी गुलाव पानी दाली, और साथी हम शकर भी दाल देंगे इसमे, शकर में दो बड़े चमच दाली, सालन का चमच रहते उसे, शकर इसलिए साथ दाली के सेमी गलना नहीं ज्यादा अगा गल गई तो अच्छी नहीं दिखती नरम हो जाती पस ज्यादा इसमे फूट कलर दालेंगे थोड़ा सा थोड़ा इलैची पॉडर दालेंगे यह देखिए सेमयों का मीठा बनके तयार है मैं एक दो मेट फिर इसको दम पर रखे थी चैकी दो बड़े चमच साललन के चमचे से मैं शकर दाली थी थोड़ा फिका दिखा तो फिर और एक आदा चमच दाली बरबर है तो अब हम इसे दो मेट के लिए रखे एकदम करंची है अब हम बहुत जल्दी बन जाती बस तरलने के लिए थोड़ा सा टाइम लगता है मगर बनते इस टाइम पर बहुत जल्दी बन जाती चलिए अब हम इसे डिशॉट करते हैं यह देखिए सेवयों का मिठा बनके तयार है वह जल्दी बन जाता आप इससे गरम-गरम खाईए अगर आपको मेरी रेसी भी पसन आए तो प्लीज लाइक करिए शेर करिए कमेंट करिए और सब्सक्राइब करना मत भूलिया जो फास्ट टाइब मेरा वीडियो दिख रहे है प्लीज सब्सक्राइब करें बगर मत जाहिए अल्ला हाफीज